बिस्मिल्ला रह्मान रहीम आज हम बनाने जा रहे हैं रस्मलाई बहुत ही इधी स्टेप के साथ तो वीडियो का एंड तक देखिएगा इस रेस्पी को फोलो करकर रस्मलाई बनाएंगे तो इंशाला आपके रस्माईबली बिल्कुल परफेक्ट बनेगी बिल्कुल टूट को पनाना स्टर करते हैं इस रेस्पी को बनाने के लिए हम रहा के समाल करेंगा और एक प्रफ फ्समाईबल हैचा के रस्माईबन बिल्क पाौडर से वहों सारी विछी रस्मलाई बनाकर त्यार करेंगी तो सबसे पहले आपने इक बॉल में एक रष्ल में एके को अच्छे देख्गे से पैंटी है, लिक 6 हमें एक दफा में आपने इसको नहीं डाल देना, पहले हाफ अंड़ा डालेंगे, उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, फिर अßen Holy Państ , हमने जो हाफ WHO ćोडा था, और यहाफ इसके पीड़ा से बना लें अब आपने हाथों को गिरीज करना है और छोटा सा पीड़ा लेकर इसके उसको रस्मलाई की शेप देनी है नहीं इस तरह इस तरह बोल बना आगे इसको प्रेस कर देना है नहीं है यह कंद कर त्यार हुई है थे एक बहुत अच्छी को बना लें गें इंगे यह देकिन सारी त्यार कर लिए बिलकुर बहुत अच्छी है और पर्फट्ट बनी है ये देखें बहुत अच्छी से हमारी बंगा त्यार हो गई है अब हमने एक कड़ाही में एक लीटर दूद लेना है एक लीटर दूद शामल कर दिया अब इसके अंदर हम चीनी याड़ करेंगे सो ग्राम याब है मैंने चीनी शामल की थी अब अपने टेस्ट के कोडिंग भी इसमें शामल कर सकते हैं दो हरी यलाचीस में डाल दियें अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और इसको बॉइल आने देंगे बस आपने इसको हरका लका थोड़ी देर के बाद इसको चम्मत को चलाते रहना है और साइड से जो दूल लगा होगा उसको भी इसके अंदे शामल करते जाना है इससे दूल बहुत अच्छा और गड़ा बनकर त्यार होगा यह हमारे पास एक लिटर दूल था तो जब यह सेवन फिफ्टी रह जाए तब इसके तरह आपने यह सारी गोलियों शामल कर देनी है बस आपने इसको हिलाना नहीं है इसको मिक्स नहीं करना यह देखे खुद ही इसकी ऊपर आ जएगी यह तो आपने इसको कवर करके 10 मिनट के लिए लो फ्लेम के उपर इसको पकने देना है कि देखे 10 मिनट हो गए थे और यह कितनी अच्छी सी फूल गई है और यह साइज में भी डबल हो गई है तो आपने चमज को अहतियात से हलाना है इसको टॉट जाएंगे तो बस इस तरी के सालकाल का आपने इसको हलाना है और अब इसकी साइड चेंज कर देनी है तागे दू देखे 10 मिनट हो गए थे बहुत अच्छे यह पक चुकी है मजीद यह फूल गई है बड़ी हो गई है तो बस अहतियात से चमज को चलाना है दुबारा से कवर करके हम इसको पकने देंगे पांच मिनट के लिए बारी रसमलाई रैडी है बस आब आप चाहें तो इसके इसमें अगर आप नहीं डालना चाते हैं तो आप स्कीप कर सकते हैं बस इसको हलका सा हम हिला देंगे दो मिनट के लिए मजीद पकाएंगे और यह देखे हमारी रसमलाई बनकर तियार है बिल्कुल परफेक्ट बनी है अब हम इसको डिशाउट कर लेंगे और इसको ठंडा करके सर्फ करेंगे वोदी मज़दार और यमी से रसमलाई बनकर तियार हुई है इसको उपर से बदाम के साथ हमने गानिश कर दिये तो परफेक्ट रस्पी मारी बनकर तियार हुई है यह देखे आपको एक तोड़कर भी दिखा देते हैं अंदर से कितनी जूसी और परफ परफेक्ट बनी है बजार से अच्छी हमने घर में ही मिल्क पाडर से बनाकर तियार किये तो आप इसी रस्पी को ट्राइ कीजिएगा सेहम इसी रस्पी को स्टेब बेस्ट एप फॉलो करते हुए अगर आप इसको बनाएंगे तो आपकी रस्मलाई बिल्कुल ऐसी परफे झाल